नमस्कार, आज के इस क्लास में हम लोग सीखेंगे Basic of Stock Market यह Stock Market क्या है? ठीक है? यह Stock Market जो है यह क्या है? कैसे काम करता है? Stock Market की जरूरत क्यों पड़ती है? Stock Trading क्या है? ठीक है इसके बारे में हम लोग आज के इस एपिसोड में सीखेंगे और जानेंगे बहुत ही आसान भासा में अब यहाँ पर इस टॉक मार्केट की जरूरत क्यों पड़ी इसके बारे में हम लोग समझेंगे मान के चलते हैं कि यहाँ पर प्रवीन है प्रवीन जी है और इनके पास एक कमपनी है वो कमपनी क्या करती है वो कमपनी है या मैं मान के चलू एक शौप है और वो शौप है इनका पिज्जा का तो प्रवीन क्या काम करते हैं पिज्जा बनाते हैं अब इनका काम इनकी मेहनत के बदॉलत इनके प्रोड़क्ट के बदॉलत बहुत बढ़िया फलता है खूब बढ़िया चलता है और प्रवीन का जो कैपिटल हो जाता है ये हो जाता है मान लेते हैं हम लोग 50 लाक रुपे का इनके पास कैपिटल हो जाता है और प्रवीन का जो बिजनेस है ये बहुत ही अच्छा चल रहा है अब प्रवीन सोचता है कि क्यों ना ये जो पिज्जा का बिजनेस है इसको और भी ब्रॉड किया जाए और भी एक्स्पैंड किया जाए क्यूंकि मेरा जो प यह बहुत ही हिट प्रोडक्ट है बहुत ही यूनिक है बहुत ही अच्छा है तो जब मैं एक शॉप से पचास हजार का कैपिटल तक पचास लाग के कैपिटल तक पहुँच चुका हूँ तो क्यों न हम इसे एक्सपैंड करें और एक्सपैंड करके पूरे देश भर में एक एक ब्रांच खोल दें और खूब सारा धेर सारा पैसा कमाया जाए यह जो होता है इस पिज़ा कंपनी का प्रवीन का इंटेंशन होता है तो प्रवीन क्या करता है प्रवीन जो है अब इस कंपनी को बढ़ाने के लिए इस कंपनी के ग्रोथ के लिए प्रवीन को चाहिए पांच करोर रुपए प्रवीन को निडेड है पांच करोर रुपए प्रवीन को चाहिए तो अब जो है प्रवीन को ये 5 करोड रुपे कहां से मिलेगा मित्र से दोस्तों से अमाउंट बहुत बड़ा है नहीं मिल पाएगा तो प्रवीन ये फैसला करते हैं कि ये IPO लाएंगे ठीक है तो यहां से देखिए share trading का stock market की कहानी शुरू होती है कहां से प्रवीन ने 5 करोड रुपे जेनरेट करने के लिए क्या क्या IPO लाया तो IPO का full form क्या होता है आई का मतलब होता है initial P का मतलब होता है public O का मतलब होता है offering प्रवीन को चीए कितना 5 करोड तो क्या प्रवीन अब चौराहे पे जाएं माइक लेके चिलाएं भैया आओ मेरे company में निवेस करो मुझे पैसे की जरूरत है प्रवीन ऐसा तो नहीं कर सकते और इस तरह से कोई पैसा मिलेगा भी नहीं तो प्रवीन के पास एक रास्ता है क्या रास्ता है प्रवीन लाते हैं आईपी ओ तो प्रवीन आईपी ओ किसके थुरू लाते हैं एनेसी में क्वालिफाई होते हैं पहले प्रवीन ठीक है यहाँ पे इंटरी किसकी हो गई अब ध्यान से देखना समझना बहुत ही मजा आएगा बहुत ही सुंदर क्लास है बहुत ही बेसिक चीज है सीखना बहु प्रवीन किस के थुरू एनसी के थुरू जाना होगा क्यों प्रवीन को पैसा चाहिए किस से मोटा पैसा चाहिए पांच करोड तो प्रवीन को चाहिए पैसा पब्लिक से तो आई पी ओ लाने से पहले एनसी में जाता है प्रवीन और एनसी में उसकी जो ये पिज्जा कंपनी है NSC में क्वालिफाई होता है सबसे पहले कि हाँ इसका बिजनेस अच्छा है सही ग्रोथ कर रहा है NSC सारी चीजों को चेक करती है चेक करने के बाद इसे मिलता है प्रवीन को ग्रीन सिगनल मिल जाता है ठीक है आप IPO ला सकते हैं इनिशियल पब्लिक ओफरिंग से मेरा क्या तात परिया है कि प्रवीन जो है पब्लिक को ये कह रहा है कि आईए और मेरे इस पिजा कंपनी का परफोर्मेंस बहुत बढ़िया है आप आईए और आकर हमारे कंपनी में हिस्सेदार बन जाए तो अगर आप IPO खरीदते हैं तो आप डाइरेक्टली उस कंपनी में शेयर होल्डर बन जाते हैं शेयर होल्डर बनने का मतलब कि जो भी मान के चरो इतना बड़ा IPO है इसका आपने जो भी एक छोटा सा भाग खरीदा है इतने प्रतीशत के आप इस कंपनी में मालिक बन जाते हैं ये होता है IPO इनिशियल पब्लिक आफरिंग अब प्रवीन को कितना चाहिए प्रवीन को चाहिए पांच करोर रुपए पांच करोर रुपए किसे चाहिए प्रवीन को तो प्रवीन क्या करते हैं प्रवीन प्रवीन यहां पर पांच लाख पांच लाख सेर्स आवंटन करते हैं जिसका मुल्य है सो रुपए तो सो रुपए के इन्हों ने क्या किये पांच लाख शेर पबलिक को ओफर किये कि आईए ये पांच लाख शेर खरीदिये अब पबलिक इस पांच लाख शेर को खरीदती है सो रुपए के भाव में तो पांच लाख इंटु सो करेंगे अगर हम लोग इंटू 100 करेंगे तो बन जाता है पांच करोर इस प्रकार से जो प्रवीन है वो पांच करोर रुपए इकठा कर लेता है और इसे लगाता है अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने में, इक्सपैंड करने में, ने टेकनोलोजीस को लाने में या अन्य अन्य तरीकों से इस पैसे को यूज करके कमपनी को एक डाइरेक्शनल वे में, एक ओगनाईज वे में उपर की तरफ एक्सपैंड करने की कोशिस करता है प्रवीन अपने पिजने कमपनी को नए नए ब्रांचेस खोलता है उसके बाद, क्या हुआ, IPO जो है, IPO का समय सिमा तब समाप्त हुआ, IPO सबको ओफर हो गए ओफर होने के बाद, IPO सबको अलोट कर दिया गया, अलोट्मेंट हो गया इसका, और कितने शेयर धारक बने, पांच लाख stock holder बन गए ठीक है, अब इसके बाद, ये जो stock है अब ये, जैसे अब ये 5 लाख लोग तो हो, 5 लाख stock market में है तो अब अगर किसी को बेजना हो अपना stock तो कहां बेचेगा, अब यहाँ पर इंटरी होती है, द दलाल स्ट्रीट यहाँ पर किसकी इंटरी होती है, द दलाल स्ट्रीट की इंटरी होती है, हमारा stock market इसकी यहाँ पर क्या होती है, एंटरी होती है, एनस्सी, बीएस्सी, यहाँ पर यह stock listed हो जाता है, किसके लिए? ट्रेडिंग के लिए, अब मान के चलो, शक्ती ने IPO को खरीदा था, अब जो इसका प्राइस है, पांच करोड रुपे निवेस होता है, कम्पनी खूब तरक्की करती है, जो इसने 100 रुपे का एक एक शेयर बेचा था, अब क्यूंकि कम्पनी ग्रोथ कर रही है, तो कम्पनी का profit इन्हें मिला, तो इन्हें कम्पनी का profit मिला, तो अब इसकी कीमत बदल के हो गई, प्लस 100 addition, 200 कम्पनी ट्रेड कर रही है, अब शक्ती यह चाहता है, कि मैंने 100 रुपे लगाये थे, अब इसका कीमत 200 हो गया है, तो अब यह बेजने के लिए क्या करेगा, यहाँ पर किसकी entry होई, दला लिस्टेट, नसी, बीएसी में लिस्टेट हो गया, stock, और यहाँ से अब इसकी शुरू हुई, खरीद बिकरी का सिलसिला, यहाँ से शुरू होने लगा, अब क्या हुआ, जरा इसको देखेंगे हम लोग ठ्यान से देखना है वीडियो को, बहुत कुछ सिखने के लिए मिलेगा, शक्ती ने अपने 100 quantity ओफर करता है मार्केट में, और यहाँ पर, सौरी, यहाँ पर शक्ती ने 100 quantity ओफर किया, और मैं मानता हूँ, रमेश यहाँ पर, इंट्रेस्टेड है, इस 100 quantity को, बाई करने में, क्यूं, रमेश शक्ती को पैसे की जरूरत है, या शक्ती यह सोचता है, कि जितना मुनाफ़ा मिलना था मिल गया, अब बाहर निकलो, और रमेश यहाँ पर उसी को खरीदना चाहता है, तो, 200 में, शक्ती ने जो है, बेच दिया अपना, इस टॉक रमेश को, अब यह रमेश के पास, इस टॉक आ गया, अब देखो, इसी को कहते हैं, इस टॉक ट्रेडिंग, या इस टॉक को एक्स्चेंज करना, ठीक है, शक्ती ने, पैसे के बदले, रमेश को इस टॉक दे दि अब फिर इसकी कीमत बढ़ती है, 200 में खरीदा रमेश ने 200 कीमत हो जाती है, तो रमेश जो है, अब यहां क्या करता है, इसे अपना मुनाफ़ा मिला, अब रमेश 200 में बेचता है, श्याम को, श्याम बेचता है, सुरेश को, सुरेश बेचता है किसी और को, रवी को, न जा जाने कितने trades अब इसके होने लग जाते हैं इसी को हम लोग कहते हैं stock की trading अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पर रमेश ने 250 रुपए में stock को खरीदा buy किया और श्याम ने इसको 250 पर क्या किया stock को sell कर दिया ठीक है श्याम ने sell किया रमेश ने buy किया क्या label मिले हमें मिल गया 250 एक label मिल गया अब यह जो stock है यह बढ़ते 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 कहां तक पहुँच गया 300 के label तक 300 के label पे क्या हुआ कि market में रमेश जैसे ना जाने कितने लोगों ने जो buy किया था 250 पर अब उन्हें ये लगता है कि stock का price 300 रुपए हो चुका है और अब stock में ज्यादा बृध्धी की उमीद नहीं है तो यहाँ पर रमेश क्या करता है 300 में sell कर देता है ठीक है किसे sell कर देता है और भी बहुत सारे traders है interested traders है उनको ये sell कर देता है 250 में buy किया 300 में sell किया is equal to 50 आर इस का रमेश को profit हो गया ठीक है 250 और 300 दो लेवल्स आपको मिले ध्यान रखेंगे आगे बढ़ेंगे तो ये 250 जो है ये है हमारा support 300 जो है ये है हमारा resistance कैसे इसको भी जरा सा देखते हैं हम लोग इसको किस प्रकार से देखेंगे 250 नीचे 300 का लेवल उपर market किस प्रकार से trade कर रहा है 200 पर आता है buying आ जाती है 300 पर जाता है selling आ जाती है फिर 300 से नीचे 250 पर आता है buying आ जाती है 250 से ऊपर फिर 300 जाता है यहाँ पर selling आ जाती है तो हम ये मानते हैं क्या मानेंगे चलिए ऊपर के line को connect कर दीजे नीचे के line को connect कर दीजे तो ये जो 250 है यहाँ पर बार बार buying आ रही है क्या आ रही है 250 पर इसकी बार बार buying आ रही है और 300 पर selling आ रही है तो जो buying का zone होता है इसे हम कहते हैं support zone और जो selling का zone होता है इसे हम कहते हैं resistance और support से हमारा क्या तातपरिया है कि 250 पर market जाता है तो उचल जाता है 300 की तरफ क्यूं क्यूंकि buyers जो है वो 250 पर interested है खरीदने के लिए बढ़िया इसके अंदर खरीदारी आ जाती है हर 250 के उपर और 300 जाने के बाद stock holders को लगता है कि target hit हो चुका है stock इसके उपर नहीं जाएगा तो यहाँ पर जो buy करते हैं वो यहाँ पर sell कर देते हैं अब एक चीज और समझने वाली बात यह है कि stock market में ही यह facility आपके पास है कि बिना खरीदे भी आप किसी चीज को sell कर सकते हो 250 का label नीचे 300 का label उपर यह दो line मैंने draw कर दिया नीचे आता है buying होती है उपर जाता है selling होती है नीचे आता है buying होती है उपर जाता है selling होती है कुछ इस तरह से तो अब जो है यहाँ पर खास बात क्या है कि जब भी resistance पर जाता है अब यहाँ पर entry होती है राहूल की राहूल के पास कोई भी stock नहीं है वो directly 300 में इसे बेच देता है sell कर देता है और 250 आने पर इसी चीज को खरीद लेता है तो राहूल को सिर्फ और सिर्फ sell करने के यहाँ पैसे लगेंगे राहूल को जो है पैसे जो लगेंगे वो सिर्फ sell करने के लगेंगे buy करने का profit मिलेगा तो 300 में किसी भी चीज को मैंने sell कर दिया और 200 में उसी चीज को मैंने buy कर लिया तो मुझे यहाँ पर profit हो जाता है 50 RS का जी आपका यह सवाल आएगा कि कि किसका राहूल के पास तो कोई buy थी नहीं तो उसने sell कैसे कर दिया हाँ stock trading में हम sell पहले कर सकते हैं और बाद में buy करके हम लोग उसका profit generate करना शुरू करते हैं अब राहूल ने क्या किया 250 है यह तो 50 का profit हो जाता है तो राहूल ने क्या किया 300 में sell कर दिया market आया 250 राहूल को 10 RS का profit हो रहा है और यहां पे राहूल क्या करता है अपना जो position है उसको exit कर देता है तो exit करने से क्या तत्परे है मेरा कि राहूल यहाँ पर buy कर लेता है क्योंकि पहले यहाँ पर यह sell किया था राहूल ने उसी प्रकार से 250 आने पर राहूल क्या करता है 250 का label आने पर राहूल इसको फिर से buy कर लेता है और 300 का label आने पर राहूल इसी चीज को फिर से sell कर देता है तो इन दोनों का difference is equal to 50 Rs वापस राहूल को profit जाता है 250 नीचे 300 ऊपर 250 support 300 resistance resistance का मतलब क्या कि जहां से बिकवाली आती है support का मतलब क्या जहां से buying आती है अब क्या होता है ये support और ये resistance अब क्या होता है market trade कर रहा होता है market trade कर रहा होता है कुछ इस प्रकार से कुछ इस प्रकार से और यहाँ पर company का जो परफोर्मेंस है इस पिज़ा कंपनी का इसी के बारे में तो अभी तक बातचीत हो रही है इस पिज़ा कंपनी ने बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया अब एक नई उचाई को छूने की कोशिस कर रहा है ये पिज़ा कंपनी तो यहां पर क्या होता है कि जहां पर आ रही थी वहाँ पर अब नए बायर्स फ्रेश बायर्स इंट्रस्टेड हो रहे हैं इसे खरीदने में तो जाहिर सी बात है जहां पर सेलिंग आनी चाहिए वहाँ पर बाइंग आ जाएगी तो इस रेंज को तोड़ के स्टॉक ऊपर की तरफ निकल जाएगा है ना और जब 300 के रेसिस्टेंस को तोड़ के पिज़ा कमपनी ऊपर की तरफ निकल गया तो इसी को हम लोग कहते हैं ब्रेक आउट अब यहाँ पर ब्रेक आउट आ गया अब यह स्टॉक कैसे ट्रेड करने लगा जरा इसको देखेंगे हम लोग 300 पे क्या हुआ पहले हमारा 300 रेसिस्टेंस था रेसिस्टेंस था और अब यहीं से ब्रेक आउट आ गया मतलब यहाँ पर फ्रेस बायर्स एड़ हो गया और अब उपर की तरफ इसके मुवमेंट आ रहे हैं और अब आ गया 400 का लेबल मतलब जिस इस्टॉक का प्राइस सा 200 वो अब बढ़के 300 हुआ था पहले जो रेसिस्टेंस बना नीचे 250 था जो सपोर्ट था और यहाँ से ब्रेक करके चला गया 400 तो अब यह 300 जो है फ्रेश बायंग यहाँ पर आई तो यह 300 का जो लेबल है जो की पहले रेसिस्टेंस था अब यह बन गया सपोर्ट कैसे कि अब जो है 400 बन जाता है रेसिस्टेंस और 300 क्या बन जाता है हमारा सपोर्ट अब मार्केट कुछ यूँ ट्रेड करने लग जाता है कि 300 पर आता है तो बायर्स एड होते हैं क्यूं कंपनी का परदर्शन बहुत अच्छा है और 400 जाता है तो सेलर्स आ जाते है इन ही दो लाइन को बीच में ट्रेड करने को हम कहते हैं स्विंग ट्रेड का नाम देते हैं ठीक है क्या नाम देते हैं हम लोग स्विंग ट्रेड ध्यान से पढ़लेंगे इसको हम लोग यहां तक बात सब के समझ में आ गया अब कम्पनी कहां पर है 400, resistance, 300, support और 250 है यह हो गया मेरा, strong support खीक है, market इन दोनों के बीच में कहीं कुछ trade कर रहा है कम्पनी में एक bad news आ जाता है, कम्पनी में कुछ bad news क्या आया, कि कम्पनी अपने हिसाब से performance नहीं कर रहा है तो कम्पनी यहां से fall करता है, इसी fall को हम कहते हैं, कि जिसका price 400 था, resistance 300, इसका support था अब यह 300 घट के आ गया है, 290, तो इसी को हम कहेंगे breakdown आना, या आप यूँ कह सकते हो, कि नीचे की तरफ का यह breakout है तो यहां पर हम क्या करते हैं, यहां पर sell करते हैं, और target क्या लेते हैं, strong support 250 का क्यों यहां पर अभी भी उम्मीद बनी है कि हो सकता है, बार बार यहां पर सुरू में buyers जुड रहे थे तो वापस यहां पर कहीं buyers खरीदने के इंतजार में होंगे, तो हम इन दोनों के बीच का लेते हैं, target उसी प्रकार से breakout आने के स्थिति में, 400 से breakout आने के स्थिति में, जो उपर का resistance बनेगा वो होगा हमारा, यहां पर हम buy करेंगे, तो वो होगा हमारा target इतनी बात सबको समझ में आ गई होगी, उम्मीद कर रहा हूँ, आपको मैंने बताया, IPO के माध्यम से किस प्रकार से stock आया, दलाल स्ट्रीट आया, NACBSC का entry हुआ वहाँ पर, कैसे stock की trading शुरू हुई, और किस प्रकार से stock ने performance दिया पूरी performance इसी प्रकार से होती है तो buy करने के लिए, अगर आप किसी भी stock को buy कर रहे हो, खरीद रहे हो, तो कोई न कोई वहाँ उसको sell कर रहा है अगर आप किसी भी stock को sell कर रहे हो, तो कोई न कोई वहाँ पर buyer है अगर seller और buyer में से कोई भी एक नहीं होगा, तो trading नहीं होगा यह है basic of stock trading ऐसे होता है stock की खरीद और बिक्री इस चीज़ को अच्छे से ध्यान में रखें और इस चीज़ को आप सीख सकते हैं किस प्रकार से stock market जो है stock market जो है हमारा role play करता है और किस प्रकार से हम लोग trading करते हैं Thank you very much for this video जैहिंद वन्दे मात्रम